हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी कहानी है आशियाना आशिकी का भाग 8। आपने अभी तक पिछले वीडियो में सुना कि अनामिका अवनी से आदित्य के बारे में बोलती ही जा रही थी। तभी आदित्य अनामिका के पीछे आकर सब कुछ सुन रहा होता है। आगे क्या हुआ यह जानने के लिए अब सुनिए। आदित्य ने अनामिका का हाथ पकड़ा हुआ था। दोनों खामोशी से एक दूसरे की ओर पीठ किए खड़े थे। जो एहसास अनामिका महसूस कर रही थी शायद आज से पहले उसने कभी नहीं किया था। अनजाने में उसने आदित्य के सामने वो सब कह दिया जो वह उसके लिए सोचती थी। आदित्य अनामिका के बोलने के इंतजार में था, लेकिन अनामिका जैसे खामोशी हो गई। आदित्य ने उसका हाथ छोड़ दिया तो अनामिका वहां से नीचे चली आई। उसका दिल अभी भी तेजी से धड़क रहा था। वह किचन में आई, जग से गिलास में पानी डाला और एक सांस में पी गई। ये बेचैनियाँ, ये एहसास कैसा था, अनामिका नहीं समझ पा रही थी। कभी वह अपने हाथ को देखती तो कभी मुस्कुरा जाती। अनामिका अकेली ही खड़ी थी। तभी दादी माँ अंदर आई और अनामिका को मुस्कुराते देखकर कहा, अरे अनामिका क्या हुआ, अकेले खड़ी क्यों हंस रही हो? दादी की आवाज़ से अनामिका चौंकी और कहा, कुछ नहीं दादी माँ, हम तो बस पानी लेने आए थे। कहते उसने पानी का जग उठाया और चली गई। दादी माँ ने भी अपना काम किया और चली गई। अनामिका ऊपर आई तो उसकी नज़र आदित्य के कमरे की ओर चली गई। आदित्य का कमरा उसके लिए रहस्य भरा था। उसने पूरा घर देखा, बस एक आदित्य का कमरा ही था जो नहीं देख पाई। आखिर ऐसा क्या था जो आदित्य किसी को वहां आने नहीं देता था। सोचते हुए अनामिका अपने कमरे में चली आई। अवनी को बिजी देखकर अनामिका लेट गई, लेकिन नींद नहीं आ रही थी। अनामिका उठी और वापस कमरे के बाहर आ गई। उसने ऊपर छत पर जाने का सोचा और ऊपर चली आई। जैसी अनामिका ऊपर आई, ऊपर का नज़ारा देखकर खुद से कहा, ये जगह तो बहुत खूबसूरत है, हमने तो इसे देखा ही नहीं था। अनामिका मुस्कुराते हुए छत पर घूमने लगी। बहुत बड़ी छत थी जिसके एक कोने में गार्डनिंग का काम किया हुआ था। खूबसूरत लाइटिंग थी, छज्जे से लटके हुए छोटे छोटे रोशनदान। अनामिका को सब बहुत आकर्षक लग रहा था। घूमते उसकी नज़र कोने में सोफे नुमा कुर्सी पर बैठे दादू पर गई। अनामिका उनकी ओर चली आई, लेकिन जैसे ही पास पहुंची हैरान थी। दादू के सामने एक छोटी टेबल पर शराब की बोतल, पानी की बोतल, ग्लास और एक प्लेट में कुछ खाने का सामान रखा हुआ था। अनामिका ने वो सब देखा तो हैरानी से कहा, दादू आप ये सब? अनामिका की आवाज़ सुनकर दादाजी पलटे और कहा, अरे अनामिका आओ आओ। उन्होंने अनामिका से सामने पड़ी कुर्सी पर बैठने का इशारा किया।
अनामिका आकर उनके सामने बैठ गई तो थोड़ा गुस्सा दिखाते हुए कहा, दिस इज़ नॉट फेयर दादू, आपको इस तरह से पीना नहीं चाहिए। अरे बेटा, रोज कहाँ बस, कभी खुशी का मौका होता है तभी तो पी लेता हूँ, दादाजी ने घूंट भरते हुए कहा। और आपकी तबीयत का क्या? अभी कुछ दिन पहले ही डॉक्टर ने आपको कितनी सारी दवाइयाँ दी थी। अनामिका का गुस्सा करना जारी था। तबीयत का क्या है, वो डॉक्टर ना मेरा दोस्त है, इसलिए मुझसे खुनस निकालने के लिए इतनी सारी दवाइयाँ दे दी है, तुम ज़्यादा मत सोचो, दादू ने निश्चिंत होकर कहा। क्या दादू, अब भी आपको लगता है आप ये कहेंगे और हम मान जाएंगे? इतने भी बेवकूफ़ नहीं हैं हम, अनामिका ने कहा। तो दादू बोले, अच्छा बाबा माफ़ करो, तुम्हें पीना है क्या? दादू ने मजाक में कहा। छी छी, हम नहीं पीते ये सब, अनामिका ने नाक सिकोड़ते हुए कहा। अनामिका, कभी कभी तो मुझे भी लगता है कि तुम राजपूत नहीं हो, राजपूतों वाला कोई गुण नहीं है तुम में। हाँ दादू, हमें भी यही लगता है। हम तो हमेशा सोचते हैं कि हमारा जन्म किसी ब्राह्मण परिवार में होता, पर पता नहीं माँ ने हमें ये उपनाम क्यों दिया, अनामिका सिंह राजपूत, जबकि हमारे जितना डरपोक कोई नहीं है। क्या नाम था तुम्हारी माँ का? दादू ने पूछा। गीता शर्मा। वो शर्मा और तुम राजपूत, ये कैसे संभव है? दादू ने मनोदशा जानने के लिए कहा। यही तो हम नहीं जानते दादू, माँ हमें कुछ नहीं बताती थी। बचपन से उन्होंने हमें खुद से दूर रखा, पता नहीं ऐसा क्या था जो वो हमसे छुपा रही थी और हमने भी कभी पूछने की हिम्मत नहीं की। उनका गुस्सा, बाप रे बाप, हम तो देखकर ही डर जाते थे। और तुम्हारे पिता? दादू ने आगे पूछा। उन्हें तो हमने कभी देखा ही नहीं। माँ कहती थी कि वो इस दुनिया में नहीं है, पर हमें लगता है वो हैं। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? अचानक से ही दादू के चेहरे के भाव बदल गए। क्योंकि हमने कभी माँ को वैसे नहीं देखा जैसे औरत अपने पति की मौत के बाद रहती है। उनकी मांग में सिंदूर और गले में मंगलसूत्र हमेशा देखा था हमने। फिर हम कैसे मान लें कि हमारे पिता इस दुनिया में नहीं हैं? अनामिका थोड़ी सी भावुक हो गई तो दादाजी को अच्छा नहीं लगा और उन्होंने बात टालने के लिए कहा, बीती बातें छोड़ो और जल्दी से प्लेट इधर दो, इसमें रखे पकौड़े ठंडे हो जाएंगे। अनामिका ने प्लेट दादू की ओर बढ़ा दी तो उन्होंने वापस अनामिका के सामने करके कहा, ये तो खा सकती हो ना? हाँ, कहते हुए अनामिका ने एक टुकड़ा उठा लिया और खाने लगी। दादू अकेले ही ग्लास से घूंट भरते जा रहे थे। जैसे ही खत्म हुआ तो उन्होंने ग्लास टेबल पर रखा और उसमें और शराब डालने लगे तो अनामिका ने बोतल हाथ से लेकर कहा, बस दादू अब और नहीं। अरे लेकिन एक पैक तो, दादू ने बच्चों की तरह कहा। तो अनामिका ने बोतल पर ढक्कन लगाते हुए कहा, एक क्या आधा भी नहीं, और अगर आपने जिद की तो हम नीचे जाकर दादी को सारी बातें बता देंगे, सोच लीजिए। अनामिका की प्यार भरी धमकी से दादू को गिलास वापस टेबल पर रखना पड़ा और उन्होंने कहा, हाँ होशियार हो गई हो। अच्छा ये बताइए, आप यहाँ अकेले बैठकर क्यों पी रहे हैं? अनामिका ने दूसरा टुकड़ा उठाकर खाते हुए कहा। तो दादू बोले, आज मैं बहुत खुश हूँ, इसलिए और अकेले इसलिए पी रहा हूँ कि साथ पीने वाला कोई नहीं है। और कहने लगे, आज विक्रम जी के परिवार से मिलकर अच्छा लगा। आकाश जिसे पसंद करता है उससे उसकी शादी होने जा रही है। इससे बड़ी खुशी की बात भला और क्या हो सकती है। राकेश मेरा इकलौता बेटा है, वो मुझसे ज़्यादा बात नहीं करता, पर वो मेरी कही किसी बात को भी नहीं टालता। कुसुम के जाने के बाद उसका व्यवहार काफ़ी रूखा हो चुका था, लेकिन आकाश के लिए उसने अपना फैसला बदल दिया। और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। अरे दादू, हमने कुछ नहीं किया, सब प्याज का कमाल था। प्याज का कमाल? मैं कुछ समझा नहीं, दादू ने हैरानी से पूछा। अनामिका मुस्कुराई और कहा, उस दिन जब हम सब झील देखने गए थे तब आकाश जी ने हमें अपने और नीता के बारे में बताया था, लेकिन जब अंकल ने उनकी शादी की बात कही तो उनका उतरा चेहरा हमसे देखा नहीं गया। हमने उनसे बहुत कहा कि वो अंकल से एक बार बात करें, पर वो तो हमसे भी बड़े डरपोक हैं। नहीं कि उन्होंने बात। हमें लगा हमें ही कुछ करना पड़ेगा, तो सोचकर अंकल के सामने दो चार इमोशनल डायलॉग्स बोले, जबकि अंकल ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। फिर हमारे पास एक ही उपाय था, कैसे भी करके आकाश जी को इमोशनल करना ताकि अंकल उन्हें देखें और उनको लगे कि आकाश जी उदास हैं। पर आकाश जी ठहरे स्माइली फेस वाले, उनको इमोशनल करना बहुत मुश्किल था, इसलिए हमने प्याज छीलने को कहा। प्याज बड़े बड़ों को रुला देता है दादू। बस उन्होंने प्याज काटे और उनकी आंखों से आंसू यूं करके बाहर आए और जैसे ही अंकल ने देखा वो पिघल गए। अनामिका की बात सुनकर दादू हंसने लगे और कहा, भाई वाह अनामिका, तुम्हारे प्याज ने तो कमाल ही कर दिया। प्याज ने कहा, दादू सारा कमाल तो इनका है। पीछे से आदित्य ने आकर खाली पड़ी कुर्सी पर बैठते हुए कहा। आदित्य को वहां देखकर अनामिका का मुंह खुला का खुला रह गया। उसने आदित्य की ओर देखा और कहा, आपने सब सुन लिया? हाँ, आदित्य ने अनामिका की नकल करते हुए कहा। अनामिका ने डरते हुए कहा, तो इसका मतलब आप अंकल को बता दोगे? हाँ क्यों नहीं, आदित्य ने फिर से अनामिका की नकल की। अनामिका बड़बड़ाने लगी, फिर तो अंकल को बहुत हर्ट होगा, उन्हें लगेगा हमने उनसे सब झूठ कहा और आकाश जी की शादी के लिए नाटक किया। फिर आकाश जी की शादी टूट जाएगी और वो डिप्रेशन हो जाएंगे। ऐसे में कहीं उन्होंने सुसाइड कर लिया तो सब हमें जिम्मेदार समझेंगे। अंकल हमें यहाँ से निकाल देंगे, शायद जेल भेज दें, फिर तो हम कभी वहाँ से नहीं निकल पाएंगे।
अनामिका को बड़बड़ाते देखकर दादू और आदित्य मुस्कुरा रहे थे। फिर दादू ने कहा, अनामिका, ये सिर्फ मजाक कर रहा है, तुम परेशान मत हो, रात बहुत हो गई है, तुम नीचे जाओ। क्या सच में? हाँ, तुम्हें भरोसा है ना मुझ पर? दादू ने कहा तो अनामिका आदित्य की ओर देखते हुए सोचने लगी, आप पर तो है दादू, पर इनका कोई भरोसा नहीं है। उसने दादू की ओर देखकर हाँ में गर्दन हिला दी। दादू ने अनामिका को नीचे जाने का इशारा किया। अनामिका उठी और आदित्य की ओर बड़बड़ाई, सड़ू। अनामिका के वहां से जाते ही दादू ने आदित्य से कहा, कितनी प्यारी बच्ची है, क्यों परेशान करता है उसे? आदित्य ने बोतल उठाई और ढक्कन खोलते हुए कहा, मैंने कहाँ कुछ किया, वो खुद ही इतना सोच लेती है। आप किसके साथ लेंगे, सोडा या नींद? आदित्य ने शराब गिलास में उड़ेल कर कहा। दादू ने कहा, नहीं मैं नहीं पीऊंगा, अनामिका अभी अभी मना करके गई है, उसे पता चला तो बुरा लगेगा। क्या बात है, अनामिका ने मना किया इसलिए नहीं पियेंगे आप? मेरी बात तो ऐसे कभी नहीं माने आप। आदित्य ने ताना मारते हुए कहा, मानता तो मैं किसी की भी नहीं, लेकिन उसने इतने प्यार से कहा कि मानना पड़ा। कुछ तो बात है उस बच्ची में आदित्य कि उसकी हर बात मानने को जी करता है। जब वो प्यार से किसी बात के लिए रोकती है तो एक अपनेपन का एहसास होता है। दादू ने कहा, सठिया गए हैं आप? आदित्य ने गिलास उठाकर उनके ओर बढ़ाकर कहा, कैसा पोता है तू, शर्म नहीं आती, अपने ही दादा को पैग ऑफर कर रहा है। दादू ने झूठा गुस्सा दिखाते हुए कहा, वाह वाह क्या बात है, आज सती सावित्री बनने का नाटक सबको पता है कि मैं ही हूँ जिसके साथ बैठकर आप पी सकते हैं। आदित्य ने गिलास उनकी ओर करके कहा, क्या फायदा, तू तो साथ में पीता नहीं है। दादू ने मुंह बनाकर कहा, कंपनी तो दे रहा हूँ ना, पीने के बाद जब आपको चढ़ जाती है तो आपकी और दादी की वो 1950 वाली लव स्टोरी में ही सुनता हूँ और हर बार वही घिसी पिटी कहानी, कुछ नया नहीं होता उसमें। आदित्य ने प्लेट में से रखे पकौड़ों में से एक टुकड़ा उठाकर खाते हुए कहा, मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगा अगर मेरी लव स्टोरी को घिसी पिटी कहा तो। तू क्या जाने उस जमाने का प्यार एक दूसरे को देखने में ही सालों गुजार देते थे। दादू ने कहा तो आदित्य बोला, हाँ तभी पापा अकेले रह गए, ना हम लोगों को कोई चाचू मिला और ना ही कोई बुआ। बेशरम। दादू ने कहा तो आदित्य हंसने लगा और कहा, क्या दादू, एक आप ही तो हैं घर में जिनसे मैं अपने दिल की बात कर सकता हूँ। हाँ जानता हूँ, इसलिए तो हर बात सुन लेता हूँ तेरी। अच्छा ये बता, अनामिका कैसी लगती है तुझे? दादू ने अचानक से अनामिका का नाम लिया तो आदित्य खामोश हो गया और दादू को देखकर कहा, आप तो सच्चाई जानते हैं ना, फिर भी ये सवाल कर रहे हैं। मेरी पसंद और नापसंद से कोई फर्क नहीं पड़ता दादू।
आदित्य, मैंने बस पूछा है कि अनामिका कैसी लगी तुझे? दादू ने फिर वही सवाल दोहराया तो आदित्य ने बात टालते हुए कहा, आज सिन्हा सर से मिला था, उन्होंने कहा है कि एक हफ्ते बाद मैं उनके पास प्रैक्टिस के लिए जा सकता हूँ। दो महीने बाद इंट्रेंस एग्जाम है। दादाजी ने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं तो कहता हूँ तुम्हें इंटर्नशिप शहर से बाहर करनी चाहिए। वो क्यों? आदित्य ने हैरानी से पूछा तो दादू बोले, घर परिवार से दूर रहोगे तभी तो पढ़ाई में मन लगेगा ना। मेरा मन तो लग चुका है दादू, आदित्य बड़बड़ाया। क्या क्या कहा तुमने? दादाजी ने अनजान बनते हुए पूछा। कुछ नहीं दादू, मैं कह रहा था बाहर रहा तो एडजस्ट नहीं कर पाऊंगा, बाहर का खाना सब चेंज हो जाएगा, इससे अच्छा है मैं घर में ही रहूं। हाँ हाँ बेटा, दिख रहा है आजकल कहाँ मन लगने लगा है तुम्हारा, दादू ने शरारत से कहा। क्या दादू, आप भी सच में सठिया गए हो? नीचे चलो, दादी माँ इंतजार कर रही हैं। दोनों नीचे चले आए। दादू आदित्य को गुड नाइट बोलकर नीचे चले गए। आदित्य अपने कमरे की ओर जाने लगा तो देखा आकाश अपने कमरे की बालकनी में बात करता हुआ इधर उधर घूम रहा है। आदित्य उसके पास आया और गले लगाकर कहा, थैंक यू भाई। आदित्य के मुंह से यूं अचानक थैंक यू सुनकर आकाश चौंक गया और कहा, थैंक यू पर किस लिए? आपने उसे मेरे लिए छोड़ दिया। आदित्य ने गले लगे हुए कहा, क्या छोड़ दिया, बताएगा कुछ? आकाश अभी भी हैरान ही था। आदित्य दूर हटा और मुस्कुराकर कहा, कुछ नहीं, गुड नाइट। आदित्य कमरे से बाहर निकल गया। आकाश उसे जाते हुए देखता रहा और कहा, अजीब लड़का है। कौन? नीता ने दूसरी तरफ फोन में पूछा। तुम्हारा देवर और कौन? अगर तुमने इसे समझा लिया ना तो समझ लो दुनिया समझ ली। तो मिलवाओ ना उनसे, नीता ने बेसब्री से कहा। ओ हेलो हेलो, होने वाले पति से ज़्यादा देवर में इंटरेस्ट ले रही हो, कहीं नियत न बदल जाए तुम्हारी। आकाश ने छेड़ते हुए कहा। क्या तुम भी, देवर छोटे भाई की तरह होता है। अब बताओ कब मिलवाओगे? नीता ने कहा। सगाई में मिल लेना। नहीं अभी मिलना है, नीता ने बच्चों की तरह कहा। अभी इतनी रात को? आकाश ने कहा। नीता ने कहा, अरे बाबा, मतलब सगाई से पहले। हाँ ठीक है, कल सभी सगाई की शॉपिंग के लिए बाहर जा रहे हैं, तुम भी आ जाओ। हाँ ये ठीक रहेगा, तुम मुझे सुबह लोकेशन सेंड कर देना, नीता ने कहा। तो आकाश बोला, okay done, love you, good night. Love you too, bye, good night, कहते हुए नीता ने फोन काट दिया। अगले दिन सुबह सुबह राधा, अवनी, अनामिका और आकाश मार्केट जाने के लिए तैयार हो गए। जैसे ही चारों बाहर आए, आदित्य ने आकाश के हाथ से गाड़ी की चाबी लेते हुए कहा, गाड़ी मैं चलाऊंगा।
तुम कहाँ? आकाश ने हैरानी से कहा। मेरे भाई की सगाई है, भाभी तो तुम्हें देख लेगी। सगाई में बाकी लड़कियां आएंगी, उनके देखने के लिए भी तो कोई होना चाहिए ना, आदित्य ने कहा और चाबी लेकर गाड़ी की ओर बढ़ गया। माँ, आकाश ने बेबसी से कहा तो राधा ने कहा, कोई बात नहीं बेटा, उसे चला लेने दे। अब चलो तुम सब, देर हो रही है। सभी आकर गाड़ी में बैठ गए। आदित्य ने गाड़ी स्टार्ट की और अगले ही पल गाड़ी गेट के बाहर थी। अनामिका बिल्कुल आकाश के पीछे ही बैठी थी। आदित्य ने म्यूजिक ऑन किया और गाना चला दिया। आदित्य को हमेशा से पुराने गाने पसंद थे और इस बार भी पुराना गाना ही बजा जो आदित्य का पसंदीदा था। सभी सफ़र को एंजॉय कर रहे थे। आकाश ने गाड़ी में लगे शीशे को अपनी तरफ किया, लेकिन उसमें अनामिका का चेहरा नजर आ रहा था। आदित्य ने देखा तो उसे अच्छा नहीं लगा। उसने आकाश की तरफ देखा तो गाने की लाइनों ने उसकी फीलिंग्स का साथ दिया। तुम्हें कोई देखे तो जलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से फिर संभलता है दिल। क्या जतन करते हैं तुम्हें क्या पता, हमें इंतजार कितना है ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। आकाश मुस्कुराने लगा। आदित्य ने फिर ध्यान सामने जमा लिया। जैसे ही गाड़ी मार्केट में पहुंची, राधा ने कहा, आदित्य गाड़ी ज्वेलरी वाली दुकान पर रोक देना, मुझे थोड़ा काम है, तुम लोग आगे निकल जाना। आदित्य ने कहा, ठीक है माँ। ज्वेलर्स वाली दुकान के सामने आदित्य ने गाड़ी रोक दी। राधा उतरी तो अनामिका ने कहा, आंटी हम भी आपके साथ चलते हैं। ठीक है चलो, राधा ने कहा। तो अनामिका भी उनके साथ नीचे उतर गई। दोनों वहां से शॉप पर चली गईं और आदित्य गाड़ी लेकर आगे बढ़ गया। शॉप में आकर राधा ने कुछ गहने देखे एक कंगन दिखाने के लिए। जैसे वो अनामिका की ओर मुड़ी, उन्होंने देखा अनामिका शीशे में रखी चांदी की पायल को बड़े गौर से देख रही है। उन्होंने प्यार से कहा, अनामिका। जी आंटी, तुम्हें पसंद आई ये पायल? अनामिका ने कहा, हाँ पसंद आई, तो तुम ये अपने लिए ले लो, सगाई में पहनने के लिए। अरे आंटी, ये हम कैसे ले सकते हैं, ये तो बहुत महंगी होगी और हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं। तुमसे पैसे किसने मांगे? भाई साहब, आप बाकी के गहने के साथ ये पायल भी पैक कर दीजिए, राधा ने दुकानदार से कहा। लेकिन आंटी, अनामिका ने कहना चाहा, लेकिन वेकिन कुछ नहीं, अगर हमें कुछ मानती हो तो चुपचाप रख लो, राधा ने कहा। अनामिका ने कुछ नहीं कहा, पर मन ही मन परेशान हो रही थी कि वो इतनी महंगी चीज कैसे ले सकती है। गहनों की खरीदारी के बाद राधा ने दुकानदार से कहा, ये आप घर भिजवा दीजिएगा और पेमेंट मैं बैंक से करवा दूंगी उनसे कहकर। अरे भाभी जी, आप भी कैसी बात कर रही हैं, मैं राकेश जी से बात कर लूँगा, आप बेफिक्र रहिए और मैं ये घर भिजवा दूंगा। Thank you. चले अनामिका।
हाँ कहते हुए अनामिका उठी और राधा के साथ बाहर निकल आई। दोनों पैदल ही फुटपाथ पर चलने लगी। राधा ने अनामिका को रुकने को कहा और खुद सामने वाली शॉप पर चली गई। अनामिका वहाँ खड़ी आती जाती गाड़ियों को गुजरते देख रही थी। तभी उसके करीब से गुजरते हुए आदमी की जेब से कुछ नीचे गिर गया। अनामिका ने उठकर देखा, वो एक पासपोर्ट था। अनामिका ने जैसे ही सामने देखा, वह लंबे कोट वाला आदमी आगे निकल गया। अनामिका सर सर कहते हुए उसके पीछे आई। शॉप में खड़ी राधा ने जब देखा तो हाथ का सामान रख अनामिका के पीछे आई। आदमी एक महंगी चमचमाती गाड़ी के पास आकर रुका और जैसे ही दरवाज़ा खोलने को हुआ, अनामिका हाँफते हुए उसके पास आई और कहा, सर, ये आपका पासपोर्ट वहाँ गिर गया था। हमें लगा आपको इसकी वजह से परेशानी हो जाएगी, सोचकर देने आ गए। अनामिका बुरी तरह हाँफ रही थी। आदमी ने जैसे ही पासपोर्ट लेने के लिए हाथ बढ़ाया, राधा ने उसके हाथ से पासपोर्ट छीनकर फेंकते हुए कहा, अनामिका चलो यहाँ से। लेकिन आंटी, वो पासपोर्ट इनका है। लेकिन उससे पहले ही राधा ने अनामिका का हाथ पकड़ा और खींचते हुए उसे ले गई। अनामिका ने पीछे मुड़कर देखा, आदमी ने नीचे पड़ा अपना पासपोर्ट उठाया और जेब में रख लिया। अनामिका को कुछ समझ नहीं आया कि आखिर क्यों राधा उसे वहां से इस तरह ले आई।